नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के निषाद, स्वागत करता हूं आप सबका दर्शक न्यूज़ 24 में। दोस्तों बता दें कि यूपी की सियासत से एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही। खबर यह है कि योगी की कुर्सी जाएगी या फिर केशव प्रसाद मौर्य जाएंगे दिल्ली। यूपी की सियासत में क्या कुछ बदलने वाला है उस पर हम विस्तार पूर्वक पर चर्चा करेंगे। बता दें कि हालिया लोकसभा चुनाव में uttar pradesh ने भारतीय जनता पार्टी को एक तगड़ा झटका दिया है। लोकसभा चुनाव 2019 में जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने uttar pradesh में बासठ सीटें जीती थी, वहीं पर इस बार लोकसभा चुनाव 2024 में भारतीय जनता पार्टी सिर्फ 33 सीटों पर सिमट कर रह गई। भारतीय जनता पार्टी की uttar pradesh में इस करारी हार ने पार्टी कार्यकर्ताओं को न सिर्फ निराश किया बल्कि नाराज भी। बताते चले कि लखनऊ से दिल्ली तक समीक्षा बैठकों का दौर जारी है। वहीं पर Yogi Adityanath और केशव प्रसाद मौर्य में टकराव की खबरें सामने आ रही हैं। खबर क्या है उसका विश्लेषण हम आप लोगों को बताते हैं और मैंने एक नोट्स तैयार किए, उस नोट्स के माध्यम से आप लोगों के सामने वो सारी की सारी बात विस्तार पूर्वक रखने का काम करते हैं। अटकलों का बाजार गर्म है, बीजेपी जल्द ही कोई बड़ा फैसला कर सकती है। मौर्य ने मंगलवार को बीजेपी चीफ केशव प्रसाद मौर्य ने मंगलवार को भारतीय जनता पार्टी के चीफ jp nadda से मुलाकात की है। बाहर निकलते वक्त मीडिया ने खूब कुरेदा, मगर केशव प्रसाद मौर्य कुछ भी नहीं बोले। बताते चले कि दो दिन पहले ही केशव प्रसाद मौर्य ने यूपी में बीजेपी की विस्तारित कार्यकारिणी की बैठक में अपने बयान से राजनीतिक पारा चढ़ा दिया था। रविवार को लखनऊ में हुई बैठक में मौर्य ने कहा, संगठन हमेशा सरकार से बड़ा होता है। उस बैठक में नड्डा भी मौजूद थे। अटकलों का बाजार किस तरह से गर्म है, अटकलबाजी का दौर किस तरह से जारी है, उसके बारे में बातचीत करते हैं। बताते चले कि बीजेपी सूत्रों के हवाले से पीटीआई ने रिपोर्ट दी कि केशव प्रसाद मौर्य के बाद jp nadda यूपी बीजेपी के अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी से भी मुलाकात कर सकते हैं। मुलाकातों के बीच अटकलों का बाजार गर्म है। दबी जुबानी में ही सही, मगर यह चर्चा काफी जोरों पर है कि यूपी के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को और बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। बीजेपी में राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव भी होना है, ऐसे में केशव प्रसाद मौर्य की पार्टी की कमान संभालने की चर्चा है। एक अटकल यह भी है कि यूपी का सीएम बदला जा सकता है। इसी बात पर हम परिचर्चा करेंगे। सबसे बड़ी खबर तो यही है कि यूपी का सीएम बदला जा सकता है। कहीं ना कहीं यूपी के वर्तमान सीएम Yogi Adityanath की गर्दन पर सियासत की तलवार लटक रही है। किसी भी समय उनको पद त्यागना पड़ सकता है, कभी भी उनको पद विमुक्त किया जा सकता है। वहीं पर दोस्तों बताते चले कि योगी की जगह केशव प्रसाद मौर्य को uttar pradesh की कमान सौंपी जा सकती है। कहीं ना कहीं यूपी की जो कमान है सीएम की, वह केशव प्रसाद मौर्य को दी जा सकती है। रविवार को लखनऊ में हुई बीजेपी की समीक्षा बैठक के बाद राजनीतिक हलचल तेज हो गई है। लोकसभा चुनाव में हारे बीजेपी के कई नेताओं ने सोमवार को केशव प्रसाद मौर्य से मुलाकात कर सीएम पर दबाव बनाने की कोशिश की है।
इनमें संजीव बालियान भी शामिल हैं, जो मुजफ्फरनगर से हार गए थे। उन्होंने हार का ठीकरा पूर्व पार्टी विधायक और मुख्यमंत्री के करीबी एक राजपूत नेता संगीत सोम पर फोड़ा था। अपनी लोकसभा सीट से हारने वाले प्रवीण निषाद भी मौर्य से मिले हैं, यानी कि प्रवीण निषाद निषाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर संजय निषाद के सुपुत्र हैं, जिन्होंने संत कबीर नगर से करारी हार का सामना किया है इस बार। बैठक के एक दिन बाद भाजपा एमएलसी देवेंद्र प्रताप ने Yogi Adityanath को पत्र लिखकर कहा कि राज्य में नौकरशाही भ्रष्टाचार सरकार की छवि को नुकसान पहुंचा रहा है। शनिवार को बदलापुर से विधायक रमेश चंद्र ने मीडिया से कहा, भाजपा की स्थिति खराब है और वह 2027 में यूपी में सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है। दोस्तों, लोकसभा चुनाव 2024 के बाद कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी में खलबली मची है, रस्साकसी मची है। और जैसा कि इससे पहले भी मैंने कई खबरों में आप लोगों को बताया था कि इस बार यूपी में सबकी नजरें टिकी हुई है और यूपी की इस करारी हार का ठीकरा कहीं ना कहीं यूपी के सीएम Yogi Adityanath पर मढ़ा जा रहा है। इससे पहले भी बहुत सारे बयान आए थे जिसमें गृह मंत्री amit shah का भी बयान आया था। उन्होंने भी अपनी नाराजगी यूपी के सीएम Yogi Adityanath के प्रति जताई थी और कहीं ना कहीं उनका दोषारोपण सीधा का सीधा यूपी की हार का Yogi Adityanath पर था कि यूपी की हार का पूरा का पूरा दारोमदार जो है वो Yogi Adityanath के ऊपर है। उसके बाद से बता दें कि यूपी की सियासत में भारतीय जनता पार्टी में काफी फेरबदल, काफी रस्साकसी देखने को मिली है। आगे बढ़ेंगे, विरोधाभासी बयान क्या है वो भी हम आप लोगों से बताते हैं कि लखनऊ में बीजेपी की बैठक के दौरान केशव प्रसाद मौर्य ने कहा था कि संगठन सरकार से बड़ा होता है। उन्होंने कहा, अपना दर्द मेरा भी दर्द है, संगठन सरकार से बड़ा था, बड़ा है और हमेशा बड़ा रहेगा। सभी मंत्री, विधायक और जनप्रतिनिधियों को कार्यकर्ताओं का सम्मान करना चाहिए और उनके मान सम्मान का ख्याल रखना चाहिए। सपा और कांग्रेस ने सांपनाथ और नागनाथ के रूप में झूठ बोलकर और धोखा देकर हमें कुछ समय के लिए धकेल दिया है, लेकिन 2027 में हम 300 सीटों को पार करने के लक्ष्य के साथ फिर से राज्य में भाजपा की सरकार बनाएंगे। हालांकि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी में इस वक्त यूपी की सियासत को लेकर खलबली मची है, आप लोगों को क्या लगता है कि क्या आने वाले विधानसभा चुनाव 2027 में भारतीय जनता पार्टी यूपी में सरकार बना पाएगी या फिर नहीं? आगे बातचीत करते हैं दोस्तों। Yogi Adityanath ने यूपी में हार के लिए अति आत्मविश्वास को जिम्मेदार ठहराया था। योगी ने कहा था कि पार्टी विपक्षी गठबंधन यानी कि India गठबंधन के प्रचार के अभियान का प्रभावी ढंग से मुलाकात नहीं कर सकी। योगी ने यह भी साफ कर दिया कि उनकी सरकार का रवैया नहीं बदलेगा। मौर्य के संगठन वाले बयान पर प्रदेश की सियासत गर्मा गई है। समाजवादी पार्टी के नेता मनोज काका ने कहा कि केशव प्रसाद मौर्य ने यह बयान देकर यह जताना चाह रहे हैं कि हम सीएम योगी से बड़े हैं। उन्होंने कहा कि केशव प्रसाद मौर्य या योगी को चुनौती दे रहे हैं। भाजपा संगठन में आंतरिक तौर पर बड़ी फूट पड़ी है। प्रदेश में brijesh Pathak और केशव प्रसाद मौर्य अघोषित मुख्यमंत्री हैं। केशव प्रसाद मौर्य का प्रमोशन, अब इसके आगे बता दें केशव प्रसाद मौर्य का प्रमोशन होने वाला है। जब से लोकसभा चुनाव के नतीजे आए हैं, केशव प्रसाद मौर्य का अधिकतर समय दिल्ली में ही गुजरा है, यह कहने की बात नहीं है। ज्यादातर केशव प्रसाद मौर्य गृह मंत्री amit shah के संपर्क में उनके इर्द गिर्द रहे। वह लखनऊ से कटे कटे से रहे हैं। सरकारी बैठकों से भी मौर्य ने दूरी बना रखी है। रविवार की बैठक में जब केशव प्रसाद मौर्य ने बीजेपी कार्यकर्ताओं का दर्द बयान किया तो खूब तालियां बजी थी। सोशल मीडिया पर सोमवार को केशव प्रसाद मौर्य ने लिखा, करमवीर को जीत या हार से कोई मतलब नहीं होता, कार्यकर्ता ही मेरा गौरव और सम्मान है और संगठन सरकार से बड़ा है, संगठन से बड़ा कोई नहीं है। केशव प्रसाद मौर्य को पार्टी बड़ी जिम्मेदारी दे सकती है। वह ओबीसी चेहरा है और संगठन में लंबा अनुभव रखते हैं। बीजेपी को निराश कार्यकर्ताओं का मैसेज भी देना है। मौर्य को केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का करीबी माना जाता है। 2022 के विधानसभा चुनाव में सिराथू सीट से हारने के बावजूद मौर्य को उप मुख्यमंत्री बनाया गया था। पांच महीने के बाद ही केशव प्रसाद मौर्य ने सोशल मीडिया पर लिखा था, संगठन सरकार से बड़ा होता है, तब भी योगी के साथ उनकी अनबन की खबरें खूब चली थी। तो दोस्तों बता दें कि एक बड़ी खबर थी uttar pradesh की सियासत से। इससे पहले भी कई खबरों में बताया गया था, मैंने भी विस्तार पूर्वक आप लोगों से परिचर्चा की थी। मैंने बताया भी था कि यूपी के सीएम yogi adityanath की गर्दन पर कहीं ना कहीं सियासत की तलवार लटक रही है। किसी भी समय yogi adityanath को उनके पद से विमुक्त किया जा सकता है। आखिरकार अटकलों को बाजार गर्म है और वह दिन ज्यादा दूर नहीं जब यूपी के नए मुख्यमंत्री का पदभार संभालेंगे डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य। वहीं पार्टी का कहना है कि केशव प्रसाद मौर्य का प्रमोशन करते हुए उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जा सकता है। बता दें कि विधानसभा चुनाव 2022 के बाद केशव प्रसाद मौर्य को हारने के उपरांत भी uttar pradesh में डिप्टी सीएम के पद पर तैनात किया गया था, लेकिन उसके बाद से केशव प्रसाद मौर्य यूपी के सीएम yogi adityanath से कटते नजर आए और उनसे दूर दूर रहते दिखाई दिए। ऐसे में अब खबरें खुलकर सामने आ रही हैं कि केशव प्रसाद मौर्य राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से ज्यादा यूपी की कमान के लिए तत्पर है और कहीं ना कहीं वो चाहते हैं कि Yogi Adityanath की जगह मुझे मुख्यमंत्री बनाया जाए। अब इसमें आगे क्या कुछ होने वाला है, यूपी की सियासत में कैसा कैसा फेरबदल देखने को मिल सकता है, उस पर भी हम आगे विस्तार पूर्वक पर चर्चा करेंगे। फिलहाल आज की जो खबर थी वो यह थी कि यूपी में भारतीय जनता पार्टी को मिली करारी हार के बाद कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की सियासत गरमाई है। वहीं पर पार्टी के बहुत सारे कार्यकर्ता जहां पर निराश दिख रहे हैं, वहीं पर काफी नाराज भी। गृह मंत्री amit shah ने स्वयं यूपी की हार का जिम्मेदार यूपी के सीएम Yogi Adityanath को ठहराया था। फिलहाल आगे क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ परिवर्तन होगा, क्या कुछ इससे बड़ा होने वाला है, उस पर हम विस्तार पूर्वक परिचर्चा आगे करेंगे। आज की खबर बस यहीं तक, मिलते हैं किसी दूसरी खबर में, तब तक के लिए नमस्कार।